Modi cabinet में मध्य प्रदेश के पाँच धुरंधरों को जगह मिली है। कौन कौन है वो, सबका रिपोर्ट विस्तार से हम आपको बताएँगे। तो शिवराज ने कैबिनेट मंत्री के रूप में शपथ ली, ये भी तस्वीरें आपको दिखाएँगे, लेकिन उससे पहले आपको एक तस्वीर दिखाते हैं, एक बात सुनवाते हैं, सुन लीजिए।
मैं शिवराज सिंह चौहान ईश्वर की शपथ लेता हूँ।
मैं ज्योतिरादित्य माधवराव सिंधिया ईश्वर की शपथ लेता हूँ।
मैं दुर्गादास उइके ईश्वर की शपथ लेता हूँ।
मैं सावित्री ठाकुर ईश्वर की शपथ लेती हूँ।
मैं डॉक्टर वीरेंद्र कुमार ईश्वर की शपथ लेता हूँ।
तो शिवराज ने कैबिनेट मंत्री के रूप में शपथ ली। जैसे ही वे पीएम मोदी का अभिवादन करने पहुँचे तो पीएम मोदी ने उनकी पीठ थपथपाई। उनके बगल में बैठे राजनाथ सिंह और अमित शाह ने भी गर्मजोशी के साथ शिवराज का अभिवादन किया। तस्वीरें देखिए, 18 साल मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री रहे शिवराज सिंह चौहान को मिले इस रिस्पॉन्स से ये साफ हो गया है कि दिल्ली में उनका कद बढ़ा है। शपथ ग्रहण में मोदी के बाद राजनाथ सिंह, अमित शाह, नितिन गडकरी और जेपी नड्डा के बाद पांचवें क्रम में शिवराज की कुर्सी रखी गई थी। और ऐसे में जरा शिवराज के सियासी कद पर नजर डालते हैं, बात करते हैं इस विषय में विस्तार से आपको जानकारी देंगे। ऐसा है शिवराज का सियासी कद। देखिए, उन्नीस सौ इक्यानवे एलईडी में आपको दिखाती हूं और समझाती हूं कि आखिर किस तरीके से स्थिति ऐसा है शिवराज सिंह चौहान का सियासी कद। उन्नीस सौ इक्यानवे, छियानवे, अट्ठानवे, निन्यानवे और 2004 में सांसद बने। तो लगातार जिस तरीके से ये राजनीति में सक्रिय रहे हैं, जिस तरीके से इनका प्रदर्शन मध्य प्रदेश में देखने को मिला, छह बार के विधायक रहे हैं, चार बार मुख्यमंत्री बने हैं, सबसे लोकप्रिय मुख्यमंत्री के तौर पर भी इनको जाना जाता रहा है। और वजह रही है कि मध्य प्रदेश की लाडली बहनों का जिस तरीके से प्रेम शिवराज सिंह चौहान के साथ हमेशा रहा, अठारह साल तक सीएम बने रहे हैं, तो ऐसा रिकॉर्ड इन्होंने बनाया है, ऐसा रिकॉर्ड किसी ने नहीं बनाया। तो मध्य प्रदेश में ऐसा रिकॉर्ड कभी किसी दूसरे सीएम ने नहीं बनाया, अठारह साल तक मुख्यमंत्री रहे। और मैं फिर उसी बात का जिक्र करूंगी, शिवराज सिंह चौहान को लेकर एक बात हमेशा कही गई है और वो बात रही है कि ये सबसे लोकप्रिय मुख्यमंत्री के तौर पर देखे गए हैं। और मध्य प्रदेश में खासकर अगर हम बात करेंगे कि बहनों को लेकर योजना लाने की बात, लाडली लक्ष्मी योजना, तो तमाम योजना, तमाम रोड मैप है वो शिवराज सिंह चौहान के ही शासनकाल में शुरू हुआ था। तो 20 साल बाद विदिशा सीट में फिर एक बार शिवराज सिंह चौहान लौटते हैं और उसके बाद हमने देखा है कि शिवराज सिंह चौहान किस तरीके से कांग्रेस के प्रताप भानु शर्मा को रिकॉर्ड तोड़ हराते हैं और उसके बाद सबको यही आस थी और पहले से भी लगभग तस्वीर क्लियर थी कि शिवराज सिंह चौहान को मंत्री तो जरूर बनाया ही जाएगा। तो पहली बार जिन्हें हराया है उन्हें फिर मात वो देते हुए नजर आए हैं और मंत्री पद में अपनी जगह शिवराज सिंह चौहान ने पक्की कर ली है। तेरह साल की उम्र में संघ से जुड़े हुए हैं, तो तेरह साल के थे शिवराज सिंह चौहान जब से वो संघ से जुड़े हुए हैं और संघ के लिए काम कर रहे हैं। तो देखिए, चलिए ग्राफिक्स चेंज करिए और बताइए दर्शकों को, तो इमरजेंसी में जेल भी गए हैं, ये भी जान लीजिए। राजनीति इतनी आसान नहीं होती है, कभी खुशी तो कभी गम भी सहना पड़ता है, तो कभी तकलीफ भी होती है। तो इमरजेंसी के समय में जेल भी गए शिवराज सिंह चौहान। हम आपको इसलिए बता रहे हैं कि क्या है इतिहास, क्या रहा है। तो अब हम आपको आगे की अपडेट देंगे। तो देखिए, तो शिवराज सिंह का कद कितना बड़ा है ये तो आपने समझ ही लिया है। अब जरा ये भी देख लेते हैं कि आखिर शिवराज सिंह चौहान को मोदी 3.0 या फिर कहें मोदी सरकार के तीसरे कार्यकाल में क्यों जगह मिली है। चलिए दिखा देते हैं। शिवराज सिंह चौहान को आखिर क्यों जगह दी गई। एक बड़ा ओबीसी चेहरा है। अब ग्राफिक्स के जरिए आपको यह भी समझा देती हूं कि आखिर क्या कुछ वजह रही होगी कि जिस वजह से मोदी 3.0 की कैबिनेट में जगह दी गई शिवराज सिंह चौहान को। एक बड़ा ओबीसी चेहरा है जिसकी बात हम कर रहे थे। शिवराज सिंह चौहान को एक इस तरीके से भी देखा जा रहा है कि ओबीसी लोगों को साधने की कोशिश की गई है। और ग्राफिक्स को आगे बढ़ाइएगा कि हम अपने दर्शकों को जल्दी बता सकें कि किस तरीके से क्या कुछ समीकरण बैठाया गया है। किरार धाकड़ समाज से आते हैं जिसके वजह से उनको ये जगह दी गई है। साथ ही शिवराज सिंह चौहान 100 विधानसभा सीटों पर इस समाज का जो असर पड़ने वाला है, हम बात कर रहे हैं ओबीसी वोट बैंक को साधने की कोशिश, और 100 विधानसभाएं ऐसी होने वाली हैं जिसमें इसका असर अच्छा खासा पड़ता दिखाई देगा। और यही वजह है कि शिवराज सिंह चौहान को Modi Cabinet में जगह दी गई है। पचास हजार से लेकर एक लाख तक का वोट बैंक है और भारतीय जनता पार्टी को हर वोट बैंक को साधना है। विधानसभा 2023 की बात कर लेते हैं। विधानसभा 2023 में बीजेपी को बड़ी जीत शिवराज सिंह चौहान ने दिलाई थी। लगातार वो प्रचार प्रसार कर रहे थे और जब 2023 विधानसभा चुनाव हो रहे थे तो वो पहले उस वक्त मुख्यमंत्री ही थे और मुख्यमंत्री के तौर पर उन्होंने जी तोड़ कोशिश की, बड़ी जीत दिलाई भारतीय जनता पार्टी को। तो चलिए अब आपको यह भी बता देते हैं कि अब ओबीसी वोटर्स को साधने की कवायद कह लीजिए या फिर लाडली बहनों के मामा तो Modi Cabinet का हिस्सा बन चुके हैं। और ये तो थी मध्य प्रदेश के पूर्व सीएम शिवराज सिंह चौहान की बात। अब जरा ग्वालियर राजघराने के लाडले की भी बात कर लेते हैं, यानी कि ज्योतिरादित्य सिंधिया, जिन्होंने 2019 में कांग्रेस की कमलनाथ सरकार पर तख्ता पलटकर बीजेपी की सरकार बनाई और बन गए किंग मेकर। और यही वजह है कि सिंधिया का कद भी Modi Cabinet में बढ़ता दिख रहा है, क्योंकि सिंधिया ने न केवल अपनी गुना सीट जीती बल्कि उनके प्रभाव वाली ग्वालियर मुरैना में भी पार्टी को अच्छी जीत मिली।
Scindia स्कूल के 125वें स्थापना दिवस समारोह में ग्वालियर आए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि Scindia ने उनका, उनसे एक अलग रिश्ता है। प्रोड्यूसर साहब जरा सुनवा दीजिए कि क्या कहा था पीएम मोदी ने।
हमारे ज्योतिरादित्य जी गुजरात के दामाद हैं। इस नाते भी ग्वालियर से मेरी रिश्तेदारी है।
तो देखिए, आपने सुना, मेरा इनसे खास नाता है, ये शब्द है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के, और इसका फायदा भी मिला। क्या फायदा मिला वो भी ग्राफिक्स के जरिए आपको समझा देते हैं। तो jyotiraditya scindia के बारे में भी आपको बता देते हैं, 3.0 कैबिनेट में क्यों जगह दी गई, प्रधानमंत्री मोदी की पसंद है jyotiraditya scindia, ये बड़ी बात है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को पसंद है। और जैसे कि हम चर्चा भी कर रहे थे कि जिस तरीके से ये कांग्रेस छोड़कर भारतीय जनता पार्टी में शामिल हुए और पार्टी में शामिल होने के साथ ही भारतीय जनता पार्टी को मजबूत भी किए। jyotiraditya scindia के बारे में और जान लीजिए, बीजेपी का भविष्य की राजनीति पर फोकस है और भविष्य की राजनीति को ध्यान में रखते हुए भारतीय जनता पार्टी ने ये फैसला लिया है। तो वही केंद्रीय स्तर पर बड़े चेहरे के तौर पर आगे बढ़ा रही है बीजेपी। तो jyotiraditya scindia पहले तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की ही पसंद है और लगातार वो जिस तरीके से काम कर रहे हैं इसको भी ध्यान में रखा जा रहा है। मध्य प्रदेश के अलावा दूसरे राज्यों में भी लोकप्रिय हैं। एक युवा नेता के तौर पर jyotiraditya scindia को देखा जाता है, तो इस लिहाज से भी काफी इस चीज को ध्यान में रखा गया है और कैबिनेट में जगह दी गई है। अब वीरेंद्र खटीक के बारे में भी बता देते हैं क्योंकि उनको भी मंत्रिमंडल में जगह मिली है। तो ग्राफिक्स चलाइए। डॉक्टर वीरेंद्र कुमार खटीक जो कि वरिष्ठता के साथ ही दलित वर्ग से आते हैं, जो कि सबसे बड़ा वोट बैंक और पॉइंट मेकर है कि दलित वर्ग से आते हैं, जिसको ध्यान में रखा गया है। बुंदेलखंड में दलित समाज का बड़ा वोट बैंक है डॉक्टर वीरेंद्र कुमार खटीक। तो देखिए किस तरीके से समीकरण को सेट किया गया है, हर वर्ग को साधने की कोशिश भारतीय जनता पार्टी ने की है। बीजेपी का एमपी में दलितों को साधने का प्रयास है, जिसकी मैं बात कर रही थी। ओबीसी को भी साध लिया, लोकप्रियता को भी साध लिया और दलित को भी साध लिया। डॉक्टर वीरेंद्र कुमार खटीक के बारे में हमने आपको बताया कि आखिर क्या वजह रही होगी जो इनको मंत्रिमंडल में जगह दी गई। अब दुर्गादास उइके की भी बात कर लेते हैं क्योंकि इन्हें भी मिली है मंत्रिमंडल में जगह। तो देखिए, बैतूल मध्य प्रदेश का सेंटर पॉइंट माना जाता है, ये बात आप भी जानते हैं। और अगर वहां से आपने जीत दर्ज कर ली है, आपने वो मात दे दी है, तो हो सकता है कि आपको मंत्रिमंडल में जगह मिल जाए, जो कि ठीक इनके साथ भी हुआ। तो ग्राफिक्स को चेंज करिएगा।
महाकौशल और निमाड़ दोनों अंचलों को साधने का प्रयास किया गया है। मैंने बोला ना, मध्य प्रदेश के हर एंगल से पूरे समीकरण को सेट करके हर चीज को साधने का प्रयास भारतीय जनता पार्टी ने किया और हमने यहां पर भी देख लिया, हमने देख लिया कि किस तरीके से भारतीय जनता पार्टी ने यहां पर भी स्ट्रैटेजी अपनाई, आदिवासी राजनीति को साधने का प्रयास किया गया है। तो हर वर्ग को साधना था और आदिवासी समाज से आते हैं, इसलिए दुर्गादास उइके को वो इंपॉर्टेंस दी गई है। अब सावित्री ठाकुर की बात कर लेते हैं, इनको भी मंत्रिमंडल में मिल गई है जगह और आखिर क्यों दी गई है जगह ये भी आपको बता देते हैं। मध्य प्रदेश में महिला आदिवासी चेहरा है, मध्य प्रदेश में आदिवासियों की आबादी ज्यादा है और हर बार भारतीय जनता पार्टी आदिवासी दलित हर वर्ग को साधने की कोशिश करती आई है और इसी लिहाज में ये बहुत जरूरी हो जाता है। और भारतीय जनता पार्टी जैसा कि कहती आई है कि महिलाओं को 33% आरक्षण देना है और इस लिहाज से भी ये काफी महत्वपूर्ण है। एक महिला को मंत्रिमंडल में शामिल करना, आदिवासी महिला कोटे में शामिल किया गया है और संघ से राजनीति में आई थी तो संघ से हुई थी इनकी एंट्री और संघ के लिए भी ये काम कर चुकी हैं। अब इसी विषय में हम अपने ब्यूरो चीफ श्याम सिंह तोमर से भी चर्चा करने वाले हैं। हमने आपको पूरी कहानी सुना दी, तस्वीरें दिखा दी, क्या कुछ समीकरण सेट किए गए होंगे, भारतीय जनता पार्टी की क्या प्लानिंग रही होगी, क्योंकि मध्य प्रदेश को इस बार मिल चुके हैं पांच मंत्री। श्याम सिंह तोमर ब्यूरो चीफ मध्य प्रदेश इस वक्त मेरे साथ लाइव जुड़ चुके हैं, उनसे समझेंगे आखिर जैसा कि हमने जनता को भी समझा दिया है कि हर समीकरण को, हर विषय को ध्यान में रखते हुए भारतीय जनता पार्टी ने श्याम ये फैसला लिया होगा, लेकिन सवाल ये भी है कि क्या इतना ही था जिस वजह से इन पांच लोगों को मंत्री बनाया गया, या फिर और भी कोई पॉइंट है जो मुझसे छूट रहा है, आप बता दीजिएगा।
देखिए रसिका, आपने बहुत विस्तार से बताया कि क्या सिनेरियो रहा, क्या परिदृश्य रहा और आखिर किन कारणों से इन पांच चेहरों को चुना गया। बड़ी बात यह भी है कि एक बड़ा मशहूर शेर है कि सफ़र में धूप तो होगी, जो चल सको तो चलो, और मुझको गिरा के संभल सको तो चलो। यही राजनीतिक जो है परिदृश्य रहता है हमेशा। आपने जो बात की कि अब शिवराज का कद बड़ा है, वाकई में शिवराज का कद बड़ा है और अब उनको केंद्र की राजनीति पर फोकस करना है। इसके बाद आपने उन तमाम जातिगत समीकरणों को भी समाज समझाया, लेकिन हम यहाँ ये कहना चाहते हैं सबसे महत्वपूर्ण ये रहा, यहाँ के कार्यकर्ताओं ने 29 के 29 कमल खिलाने का जो प्रयास किया, उन प्रयासों में मिली सफलता। तो केंद्रीय संगठन हो या फिर जो है मोदी के नेतृत्व वाली 3.0 सरकार निराश नहीं करना चाहती थी अपने कार्यकर्ताओं को, इसलिए जातिगत समीकरणों को साधते हुए उन तमाम चेहरों को लिया गया जो कहीं ना कहीं ये सिद्ध होता हो कि S T, S C, O B C, इसके अलावा जो है कहीं ना कहीं ये भी कोशिश की गई कि यहाँ मध्य प्रदेश में जिन्होंने बेहतर काम किया हमने उनको अवसर दिया। रसिका।
ठीक है, तो देखिए जो बेहतर काम किया उसको मिला अवसर। तमाम जानकारी के लिए बहुत बहुत शुक्रिया श्याम आपका।
तो देखिए, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की 3.0 कैबिनेट ने 9 मई की शाम सात बजकर पंद्रह मिनट में शपथ ले ली है। वहीं हिंदी पट्टी के राज्यों में मध्य प्रदेश ही इकलौता राज्य है जहां से बीजेपी ने सभी उनतीस सीटें जीती है और मोदी ने कैबिनेट में भी इसका ध्यान रखा है। साथ ही पहली बार मध्य प्रदेश से एक साथ पांच मंत्रियों ने पीएम मोदी के साथ ही शपथ ली है। और ऐसे में चलिए जरा देखते हैं कि मोदी ने सबसे ज्यादा देश की कमान संभाली है और तब से अब तक Modi Cabinet में मध्य प्रदेश को कितना तवज्जो मिला है, ये भी आपको ग्राफिक्स के जरिए समझाएंगे कि आखिर कब मिला है Modi Cabinet में कितना लोगों को तवज्जो, यानी मध्य प्रदेश को तवज्जो कितना दिया गया। दो हज़ार चौदह में मध्य प्रदेश से Modi Cabinet में सात मंत्री शामिल थे। सुषमा स्वराज जो कि विदिशा से चुनाव लड़ी थी और विदिशा वही सीट है जहां पर यह कहा जाता है कि भारतीय जनता पार्टी को यहां पर हमेशा जीत मिलती है। फग्गन सिंह कुलस्ते जो कि मंडला से आते हैं, इस बार भी सांसद है। वीरेंद्र खटीक टीकमगढ़ से, प्रहलाद पटेल को भी जगह दी गई थी जो कि दमोह से आते हैं। वहीं नरेंद्र सिंह तोमर जो कि ग्वालियर से आते हैं, अनिल माधव दवे और जो कि राज्यसभा सांसद रहे हैं और थावरचंद गहलोत वो भी राज्यसभा सांसद रहे हैं। तो दो हज़ार चौदह की बात हम कर रहे हैं। अब दो हज़ार उन्नीस में भी नजर डालिए, दो हज़ार उन्नीस में भी सात मंत्री रहे ज्योतिरादित्य सिंधिया, जिन्होंने कांग्रेस का खेमा छोड़कर भारतीय जनता पार्टी में शामिल हुए थे और इनको राज्यसभा सांसद बनाया गया था। फग्गन सिंह कुलस्ते ने फिर जीत हासिल की और दो हज़ार उन्नीस में इनको मंत्रिमंडल में जगह दी गई। वीरेंद्र खटीक को भी जगह दी गई। प्रहलाद पटेल को फिर से दो हज़ार चौदह के बाद दो हज़ार उन्नीस में रिपीट किया गया। नरेंद्र सिंह तोमर भी दो हज़ार चौदह के बाद रिपीट हुए। वहीं धर्मेंद्र प्रधान जो कि राज्यसभा सांसद रहे, थावरचंद गहलोत राज्यसभा सांसद एक बार फिर बनाए गए जो कि दो हज़ार चौदह में भी राज्यसभा सांसद बनाए गए थे। तो अब आपको वो तस्वीर दिखा देते हैं। अब दिखाइए दो हज़ार चौबीस की तस्वीरें। दो हज़ार चौबीस की तस्वीरें देख लीजिए। शिवराज सिंह चौहान का नाम शामिल है, छठी बार सांसद हैं, पहली बार मंत्री बनने जा रहे हैं। ज्योतिरादित्य सिंधिया का नाम शामिल है, पांचवी बार सांसद रह चुके हैं और चौथी बार मंत्री बनने जा रहे हैं। वीरेंद्र खटीक आठवीं बार सांसद रह चुके हैं और तीसरी बार मंत्री बनने जा रहे हैं। दुर्गादास उइके जो कि दूसरी बार सांसद रहे हैं और पहली बार मंत्री बनने जा रहे हैं। सावित्री ठाकुर पर भी नजर डालिए, दूसरी बार सांसद रही हैं और पहली बार मंत्री बनने जा रही है। किस तरीके से भारतीय जनता पार्टी ने पूरी स्ट्रैटेजी के साथ इस समीकरण को सेट किया है।